वाव वाव, स्वाद इस्ट्रींग गम एक तरफ हटो, हैंडसम जैक को भी कुछ गम चाहिए वाव, यह आटोमेटिक मशीन आज उदार है, मुझे काफी गम दिये अब के वन मैं ही बची हूँ, आशा करती हूँ कि वो मेरे साथ उतना ही उदार होगा उफ, मेरा सिक्का अटग गया है, अब मैं क्या करूँ जैक इतना लखी क्यूं है, और मैंने अपना सिक्का भी खो दिया चिंता मत करो, तुम्हारी दोस्त एमा अब सब कुस्ते करेगी वाव, इतने सारे गम कहा जा रहे हैं हम कहा हैं, अब क्या होगा ऐसा लगता है, यह मल्टी डू की स्वादिश चुनौती है, हम इसमें शामिल है लगता है, यह स्क्वीड गेम्स के कुपीज है सब ठीक होगा तुम्हें उनसे एक मिनट में निपटने की कोशिश करनी चाहिए तुम्हारे लिए बोलना आसान है, क्योंकि तुम्हारे पास ज्यादा नहीं है पर मेरे पास इसका एक पूरा पहार है, मुझी क्या करना चाहिए क्या करें, काम पर लग जाओ वैसे भी हमारे पास और कोई विकल्प नहीं है मुझी ये किसी भी तरह करना है मैं ये नहीं चाहती कि इस सबका अंथ टीवी सिरिस के हीरोज की तरह हो तुम्हें सब इतनी जल्दी कैसे कर पा रही हो मुझे क्या करना चाहिए लगता है अब बस एक ही उपाई बचा है असल में मुझे लड़कियों की तरह तयार होना पसंद नहीं है लेकिन इस बार मुझे करना ही होगा मुझे स्क्वीड गेम की बस स्क्वीड डॉल बनना होगा तब मेरे पास जीतने का बहतरीन मौका होगा एमा इधर देखो तुम्हें क्या चाहिए तुम कौन हो बहुत बढ़िया एक चाहसे मेरा एक दुश्मन कम हो गया क्या तुमने अपने आपको देखा है ऐसा लगता है जिसे एक रंगा हुवा लड़का विक पहन कर हो पर मैं जीत गया और तुम्हारी कुक की बहादूर की मौत मरी अब क्या होगा लेली तुम्हें मेरा मेक अप कैसा लगा मेक अप आप मौन्स्टर जैक यह तुम हो यह क्या किया अब मेरे पास जितने का बिल्कुल मौका नहीं है पर तुम नीले रंग में बहुत अच्छी लग रही हो हाँ धन्यवाद मैं हमेशा से नीले रंग का बाल रखना चाहती थी मैं तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकता हूँ दोस्त हाँ मैं जीत गया क्या बस इतना ही मुझे इतनी छोटी सी कुकी मिली है मेरी कुकी भी छोटी है पर मेरे पास बहुत सारी क्रीम है दोस्तो तुम्हारी कुकी मेरे तुल्ला में कुछ भी नहीं है जरा इस सुन्दर चीज को देखो और यो क्रीम सभी को पसंद होता है और मेरे पास तो यह बहुत सारा है हाँ इसे सभी पसंद करते है मैं अपनी कुकी को जल्दी से खा सकती हूँ अगर तुम लोग बुरा न मानो तो मैं पहले खाना शुरू करती हूँ और मैं इसकी शुरुवात क्रीम से करूँगी वाँ यह कितना हलका है बस जादुई बहुत स्वादिस्ट हे एमा तुम क्या कर रही हो जागो एमा हम अभी चुनौती में भाग ले रहे है ओ हाँ मैं सच में बुण गई थी मुझे जल्दी से अपनी कुकी खानी होगी और यह कुछ दूद में डुबा कर खाने से बैतर तरीका शायद कुछ भी नहीं है मुझे ऐसा लग रहा है कि यह बहुत स्वादिस्ट होगा ओ हाँ ला जवाब दूद के साथ सम मिला कर पिना ही सच्ची खुशी है तो अब मेरी कुकी खाने की बारी है मुझे लगता है कि मेरी यह सफेद फिलिन भी तुम्हारी वाली की तरह ही स्वादिस्ट है कि तुम इतने स्मार्ठ हो मुझे यह कुकी दो आम इसे तुम्हारी मुँमें फिट होने लाइक बनाती हूं और यह गया अब तुम इसे जरूर खापाओगे यह तुमने क्या किया? मुझे लगा तुम बस कुकी को दबा कर छोटा कर रही हो पर तुमने तो स्ट्रफिंग का बड़ा हिसा खा लिया तुम्हारी भलाई के लिए किया भोग कर कही कि यह मैं तुम्हारे मदद के बिना भी कर सकता था दोस्तो लड़ो मत अच्छा होगा कि तुम लोग मेरे लिए खुश हो अब तुम्हारी दोस्त सुजी एक विशाल ओरियो कुकी को खाने वाली है और यो कुकी इसकी बड़ी फिलिंग को कहना सही होगा और मुझे लगता है कि अविश्वसने रूप से स्वादिस्थ होगा अरे बाप्री मुझे नहीं बता था कि कोई इतना खा सकता है तड़ा तुम लोग ऐसे क्यों देख रहे हो जब खाना स्वादिस्थ हो तो सब संभव है अजीब है? बोतल? और इसके अंदर कैंडीज है इसमें अजीब बात क्या है? क्या बोतल बूरी चीज है? यह कैंडी तो बहुत अच्छे दिख रहे है मुझे इतने सारे बोतल के साथ क्या करना चाहिए? यह बेशप बहुत अच्छा है आशा करती हूँ अभी स्वादिस्थ होगा दोस्तों, अब मैं पता लगाऊंगा इसके अंदर का कैंडीज कितना स्वादिस्थ है अरे दोस्तों, मेरे पास खुशकबरी है यह केवल कैंडी नहीं, बलकि जैली है और इस तरह से यह और भी ज़्यादा स्वादिस्थ है क्या, सच में? स्वादिस्थ जैली? यह बहुत स्वादिस्थ दिख रहा है हाँ, यह बहुत स्वादिस्थ है मैं और भी खुश होता अगर मेरे पास और भी बोतल होते सूजी, मैं देख रहा हूँ कि तुम्हारा बहुत मन है अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करने का नहीं, इसके बारे में तुम सोच ना भी मत मैं इसे खुद जितनी जल्दी हो सके खाना चाहती हूँ और तु मुझे परिशान कर रहे हो क्या यह सच में इतने स्वादिस्ट है? कैसा लग रहा है? ओ हाँ, यह तो कमाल के है मैंने इसे स्वादिस्टीज कभी अपने जिल्दी में नहीं खाई है चलो, देखता हूँ कि तब कि कितना खुश होती जब थोड़ा फैंटा तुम्हारे चेहर पर आकर गिरेगा सिपचिपा और गंदा ओ, मुझे यह लेवल हटा देना चाहिए यह कितनी अच्छी बात है कि मेरे पास अभी भी दो बोतल है हाहा, मेरी योज़ना काम कर गई अब सुजी पूरी तरह से भेंग गई है यह कोई मजाक वाली बात नहीं है मुझे ठन लग रही है यह लो, यह लैब कित तुम्हारी मदद करेंगी धन्यवाद एमा, तुम किस बात का अंजार कर रही हो? यह समह तुम्हारे बोतल को खोलने का ओ हाँ, मुझे इन सबको पीने में खुशी होगी बेशक यह बहुत स्वादिस्ट है पर इसे बोतल से खाना थोड़ा सुविधा जनक है इसे एक बड़े बर्तिन में निकाल कर खाना ज्यादा सुविधा जनक होगा इसे मिक्स करके जेली सुप बनाया जा सकता है सुप? जेली से? यह अजीब है नहीं, इसमें कुछ भी अजीब नहीं है यह बहुत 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 ज़्यादा स्वादिस्ट है अब तुम लोग मुझे खाते हुए देखोगे और मुझसे जलोगे तो क्यासा लग रहा है? क्या तुम्हें यह जेली खाना है? बेशक तुम्हें खाना होगा बाल मैं तुम्हें कुछ नहीं दूंगी यह मेरी स्वादिस्ट्रीट है बढ़ शायद हम थोड़ा चक्कर देख सकते हैं यह बहुत ही रंगीन, चमकिले और स्वादिर दिख रहे हैं कम से कम थोड़ी सी दे दो नहीं, मैं यह पूरा खोद इखाऊंगी लगता है, मेरे हाथ अटक गया है मदद करो प्लीज, मुझे बचाओ तुमारे हाथ अटक गया है, कितने अफसोस की बात है पर हम क्या करें, हम तुमारे लिए दुआ करेंगे नहीं, तुम लोग कहां जा रहे हो अम मैं क्या करूँ, मैं यह आ नहीं बचूंगी तो तुम्हें समझ में आया कि दोस्त कितने जरूरी होते हैं और उनके साथ शेयर करना चाहिए हाँ, मुझे समझ आ गया है, मेरी मदद करो ठीक है, फिर रुको, क्योंकि मैं और सुजी बहुत दयालू है इसलिए हम तुमारे हाथ को इस गंदी चिपचिपी चीट से बचाएंगे सुजी का धन्यवाद करो, फिर ड्रायर को लेकर आना उसी का आईडिया था धन्यवाद, अब मुझे समझ आ गया कि दोस्ती कितनी महत्पुन चीज है मल्टी डू को सब्सक्राइब करें, ताकि आप किसी भी चुनोती को मिस ना करें हमारा विश्वास करें यह और भी मनुरंजक और दिल्चस्प होगा